नई शिक्षा नीति या राष्ट्रीय शिक्षा नीति विद्यालय शिक्षा को लेकर के क्या कहती है, ये आज हम इस वीडियो में जानेंगे। चूँकि यह शिक्षा नीति बहुत बड़ी है तो इस वीडियोज़ को मैं सीरीज़ के रूप में पार्ट बाय पार्ट आपके साथ शेयर करूंगा अपने यूट्यूब चैनल पर, तो आप चैनल के साथ लगातार बने रहें। दोस्तों, जैसे किसी भी विशेष धर्म के लिए उसका विशेष धार्मिक ग्रंथ आस्था का केंद्र होता है, उसी प्रकार से एक अध्यापक के लिए उसकी शिक्षा नीति ही उसका धार्मिक ग्रंथ होता है। जी हाँ, तो आइए आज हम अपनी New Education Policy को लेकर के उसके क्या-क्या मेन एजेंडाज हैं उसके ऊपर चर्चा करते हैं। और आज की इस वीडियो में हम vision and key principles of National Education Policy और साथ ही universal access and early childhood education इसके ऊपर बात करेंगे। आइए सबसे पहले जानते हैं कि क्या Vision है हमारी इस राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 का। इसका सबसे पहला Vision ये है, सबसे पहला इसका लक्ष्य ये है कि एक ऐसी समाज का निर्माण करना जो न्याय संगत हो, जीवंत हो और ज्ञान पर आधारित हो। इस दिशा में अपना योगदान देना और योगदान देना हाई क्वालिटी एजुकेशन सभी को उपलब्ध करवाने में, यानी उच्च गुणवत्तापूर्ण शिक्षा की उपलब्धता सुनिश्चित करवाना इसका एक Vision है। उसके बाद दूसरे नंबर पर इसमें आता है एक ऐसी भावना का विकास करना जो कि बहुत गहरी हो, बहुत सम्मानजनक हो, और वो भावना किसके प्रति हो, वो भावना हो मौलिक कर्तव्यों के प्रति, मौलिक अधिकारों के प्रति और संवैधानिक मूल्यों के प्रति। एक दूसरे के साथ, यानी देश के एक, एक नागरिक की दूसरे नागरिक से एक ऐसी बॉन्डिंग हो, एक ऐसा संबंध हो जिससे वो अपने आप को एक समझें, उनकी जो आत्मा है, उनकी जो कॉन्शियस अवेयरनेस है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाए और वो इस दुनिया को परिवर्तन करने में, यानी इस दुनिया में किस प्रकार से इसको बेहतर बनाया जा सकता है, उसके लिए जो जो दायित्व उन्हें दिए जाए उन्हें निभाने में वो सक्षम हो। इसके साथ ही कुछ ऐसी कौशल, कुछ ऐसे मूल्य और कुछ ऐसी डिस्पोजिशंस की यहाँ पर बात की गई है जो एक वैश्विक मन, मानव बनाने के लिए, बनने के लिए एक बच्चे को अग्रसर करें। इसमें मानवाधिकार की बात की गई है, इसमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात की गई है, एक ऐसे विकास की बात की गई है जो स्थायी हो, जो विनाशकारी ना हो, जिसके सु जो प्रभाव है वो बहुत बेहतर हों बनस्पत के अंध अंध विकास से। तो इसमें इस चीज़, इन तीन मुख्य उद्देश्यों के ऊपर फोकस किया गया है कि बच्चे को इस प्रकार से बनाना है कि बच्चा जो है वो इन तीनों लक्ष्यों को प्राप्त करने में सफल हो सके। इसके बाद अगर Key Principals यानी मुख्य सिद्धांतों की बात करें तो इसके सिद्धांतों में सबसे पहले आता है कि विविधता और स्थानीय संदर्भ की सम्मान करना। जी हाँ, चाहे वो करिकुलम यानी पाठ्यक्रम की बात की जाए, शिक्षण विधियों की बात की जाए या शिक्षा की नीतियों की बात की जाए, उसमें विविधता को स्थान दिया गया है। उसमें भारत को एकता में विविधता के रूप में स्वीकार किया गया है, इसीलिए इसमें लोकल कंटेक्स्ट यानी स्थानीय संदर्भ को महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है। और इसके बाद आ, आगे आता है समानता और समावेश। इसमें जो है वो हर प्रकार से समानता के ऊपर बात की गई है ताकि जितने भी शैक्षिक निर्णय हों वो सारे के सारे समानता के ऊपर आधारित हों और सभी को समान रूप से लाभ पहुंचाते हों और समावेशी हों, यानी किसी को भी अपनी पहुंच से बाहर ना करते हों, हर चीज़ को अपनी पहुंच में लेते हों। अगला है इसमें सामुदायिक सहभागिता, जिसको बढ़ाने का प्रयास जो है वो इस शिक्षा नीति के माध्यम से किया गया है ताकि शिक्षा में और अधिक बेहतरी लाई जा सके। तकनीकी के बल पर, तकनीकी के प्रयोग पर विशेष बल दिया गया है और जो दिव्यांग बच्चे हैं उन्हें किस प्रकार से शैक्षिक योजना में या शैक्षिक प्रबंधन में शामिल किया जा सकता है, इसमें तकनीकी का ये क्या योगदान हो सकता है, इस पर भी इस शिक्षा नीति में बात की गई है। इसके बाद इसमें जो अलग आगे जो इसमें एम्फसाइज किया गया है, जो इसमें महत्व दिया गया है, वो है वो दिया गया है संप्रत्यों को समझने पर, यानी इसमें किसी भी चीज़ को रटने की बजाय उस चीज़ को ध्यान से समझने और उसकी अंडरस्टैंडिंग के ऊपर बल दिया गया है। और इसमें परीक्षाओं का जो महत्व है वो अब अंडरस्टैंडिंग को ज़्यादा दिया गया है, ना कि जो रोट मेमोरी थी उसको इसमें नेगलेक्ट करने का प्रयास जो है वो किया गया है और बच्चे की यूनिक कैपेबिलिटीज़ को रिकॉग्नाइज़ करने का प्रयास इसमें किया गया है। इसके साथ ही एक और मुख्य सिद्धांत इसका है कि बच्चे में क्रिटिकल थिंकिंग, यानी कि बच्चे में जो है वो हमने ऐसी सोच विकसित करनी है जो सोच किसी की हाँ में हाँ ना मिलाते हुए अपनी स्वतंत्र सोच, स्वतंत्र अन्वेषण की सोच रखती हो और इस प्रकार से देश जो है वो वैज्ञानिक उन्नति की ओर, नवाचारों की ओर आगे बढ़ पाएगा। इसके बाद कॉन्टिन्यूस रिव्यू, यानी निरंतर जो है वो रिव्यू किया जाएगा ताकि कहीं पर कोई कमी यदि रहती है तो उसको उसी समय ठीक किया जा सके। ये थे इसके Key Principals. इसके बाद है महत्वपूर्ण बात है आगे कि यूनिवर्सल एक्सेस किस प्रकार से की जाए, यानी सार्वभौमिक जो पहुंच है वो अर्ली चाइल्डहुड, यानी कि जो आ, आ, हमारा बचपन होता है बच्चे का, उसमें कैसे उसको उसकी देखभाल मिले, उसकी शिक्षा कैसी हो, ई सी सी ई इसको नाम दिया गया है, early childhood care and education. तो इसमें इस पर भी बहुत ज़्यादा फोकस किया गया है। इसमें सबसे पहले बात की गई है फाउंडेशनल लर्निंग करिकुलम की, जो जो आयु वर्ग तीन से आठ के बीच में होगा और इसे दो भागों में विभाजित किया गया है। पहला तीन से छः वर्ष की आयु, जिसे ई सी सी ई कहा गया है, और दूसरा जो है उसे आयु छः से आठ तक रखा गया है और इसमें जो है वो प्राइमरी को इंक्लूड किया गया है, प्राइमरी स्कूल को इंक्लूड किया गया है। इसके बाद आती है प्रिपरेटरी स्टेज, यानी कि ऐसी अवस्था जहां बच्चा तैयार होता है, उसकी तैयारी की अवस्था। अब ये जो स्थिति, ये जो स्टेज है, ये पाँच वर्ष की आयु से पहले ही शुरू हो जाएगी और इसे प्रिपरेटरी क्लास या बाल वाटिका का नाम दिया गया है, जो पहली कक्षा से पहले का उसका जो पढ़ाई रहेगी वो इसमें शामिल रहेगी। इसके बाद यूनिवर्सल एक्सेस जो है चिल्ड्रन के लिए तीन से छः वर्ष के, वो फ्री, सेफ और high quality early childhood care and education at anganwadi, pre school और बाल वाटिका को भी इसमें सुनिश्चित किया गया है। इसके बाद जो ये ई सी सी ई है, ये मल्टी मल्टी जो है इसमें वो हो रहेगा, डायमेंशनल रहेगा। फिर इसमें फ्लेक्सिबिलिटी रहेगी, इसके बहु जो है वो स्तरीय रहेगा ये, इसमें खेल को जो है महत्व दिया गया है, इसमें गतिविधियों को महत्व दिया गया है और सबसे बड़ी बात इसमें इंक्वायरी बेस्ड लर्निंग, यानी कि बच्चा खुद करके सीखेगा, ढूंढ के, खोजी प्रवृत्ति की और जो है वो बच्चे की इसमें जो है वो ध्यान दिया गया है। इसके बाद जो इसका जो इम्प्लीमेंटेशन है वो एच आर डी यानी कि human resource development ministry, W C D women and child development और हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर के साथ साथ ट्राइबल अफेयर मिनिस्ट्रीज जो है वो साथ में करेंगी। अब इसकी जो इंश्योरिंग है वो किस तरीके से रहेगी स्कूल लेवल्स पे, सबसे पहले तो मल्टीपल पाथवेज रहेंगे, इसके बहुत सारे रास्ते होंगे सीखने के, जिसमें इन्वॉल्व किया जाएगा फॉर्मल यानी औपचारिक व अनौपचारिक शिक्षण माध्यमों को, शिक्षा माध्यम को जो है वो इसमें इंक्लूड किया जाएगा। तो ये अपने आप में बहुत से इसमें तरीके जो है वो रहेंगे। फिर नए स्कूलों का निर्माण किया जाएगा, चाहे वो सरकारी हो चाहे गैर सरकारी हो, संस्थाओं के साथ मिलकर स्कूल बनाने की बात हो। इसके बाद लर्निंग आउटकम्स के ऊपर इसमें फोकस रहेगा और इसमें उन्हीं को अचीव करने के ऊपर जो है वो सारा का सारा ध्यान लगाया जाएगा, वो सेंट्रल सेंटर पॉइंट पे वही रहेंगे। फिर इसमें रहेगा जो ड्रॉप ड्रॉप आउट्स हैं उनको वापस स्कूल में लाने पर बिल्कुल ध्यान दिया जाएगा। इसके बाद अल्टरनेटिव सेंटर्स बनाए जाएंगे और ये जो है ये इनोवेटिव एजुकेशन सेंटर्स के रूप में भी काम करेंगे। इसके साथ ही पीयर ट्यूटरिंग का भी इसमें रखा गया है ये कंसेप्ट। इसमें जो है वो सूटेबल रहेगा ये सभी कैटेगरीज के लिए, बिजनेस, पर्सनल एंड प्रेजेंटेशन के लिए। अब बात करते हैं कि इसके एक्सपेक्टेड आउटकम्स क्या होंगे, क्या क्या जो है वो इससे निकल कर सामने आएगा। तो देखिए यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ एक्सेस रहेगी इसमें from E C C E to secondary, यानी कि अर्ली चाइल्डहुड केयर एजुकेशन से लेके सेकेंडरी स्तर तक इसमें यूनिवर्सलाइजेशन की बात की गई है। इसमें इक्विटी और इंक्लूजन को इंश्योर करने की बात की गई है। इसमें दो हज़ार दो करोड़ के करीब आउट ऑफ स्कूल बच्चों को स्कूल में लाने की बात की गई है। इसमें एस डी जी गोल्स को अचीव करने की बात की गई है और ये जो है ये सेकेंडरी एजुकेशन तक जो है वो अचीव करने की इसमें कोशिश रहेगी।
इसमें इम्प्रूव करने की कोशिश रहेगी क्वालिटी को और अचीवमेंट ऑफ लर्निंग आउटकम्स के ऊपर इसमें फोकस रहेगा। Specially foundational literacy and numeracy mission के रूप में इसको लिया जाएगा और 21वीं सदी के जो स्किल्स हैं टीचिंग, लर्निंग और असेसमेंट, उसके ऊपर फोकस रहेगी। रिसोर्स शेयरिंग जो है वो स्कूल कॉम्प्लेक्स के थ्रू रहेगी। इसमें इफेक्टिव गवर्नेंस के ऊपर भी फोकस किया गया है, जिसमें शक्तियों के पृथकीकरण, ठीक है, और कुछ साधारण नियमों को बना करके उसमें गवर्नेंस पर ध्यान दिया जाएगा। और जो लैंग्वेज, भाषाई जो बाध्यता रही है, जो लैंग्वेज के बैरियर्स हैं, उनसे उभरने का प्रयास इसमें किया जाएगा और कुछ कॉमन स्टैंडर्ड्स जो हैं वो पब्लिक और प्राइवेट स्कूल्स एजुकेशन के लिए रहेंगे। अब आगे हम अगली वीडियो में देखेंगे कि बच्चा कैसे सीखता है, कैसे सीखेगा। New Education Policy या राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत बच्चे को सिखाने के क्या-क्या नए तरीके जो है वो इसमें शामिल किए गए हैं, वो हम आने वाली वीडियो में देखेंगे। आपको ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। अब मिलते हैं अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Thank you so much.